हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग एक basic pulley mass system solve करेंगे और जो constraint relation है उसको कैसे डेवलप करते हैं ये हम लोग इसमें देखेंगे। ठीक है, सो आइए सॉल्व करते हैं। बेसिक pulley mass system है, this is pulley P one P two, ये फिक्स पुली है, ध्यान से देखिएगा, ये पुली जो पी वन है ये सीलिंग से रूफ से कनेक्टेड है, सो इट इज़ फिक्स, है ना। और ये क्या है, मूवेबल पुली है, दिस पुली इज मूवेबल. और ये क्या है, फिक्स पुली है। ध्यान दीजिएगा फिगर में, सबसे पहले इसको आइडेंटिफाई कर लेना है, दिस पुली इज फिक्स्ड, ठीक है, एंड दिस इज मूवेबल, ठीक है, ये मूव कर सकता है ऊपर नीचे, ठीक है। सो सबसे पहले constraint relation डेवलप करना है। सो देखिए constraint relation अगर बोलेगा, सो इसमें रिलेशन क्या क्या होता है, that is the relation between displacement, है ना, डिस्प्लेसमेंट का रिलेशन है, ठीक है, देन वेलोसिटी का है, देन फिर acceleration का है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, ठीक है ना। अगर मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट अगर x है, सो वेलोसिटी क्या हो जाएगा, एक बार डिफ्रेंशिएट कर देना है, ये वेलोसिटी आ जाएगा, दूसरी बार डिफ्रेंशिएट कीजिएगा, ठीक है, इसी को टू टाइम्स डिफ्रेंशिएट, सो ये क्या हो जाएगा आपका acceleration, ठीक है। या वेलोसिटी निकल गया भी, इसको आप एक डिफ्रेंशिएट कर दीजिए एक बार विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, आपका acceleration आ जाएगा, सो इट इज acceleration, ठीक है ना। सो इसको हम लोग बोलते हैं constraint relation वेरिएबल, ठीक है ना। क्या क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और acceleration, ठीक है। सो इसको किस तरह से हम लोग निकालते हैं, सो देखिए बेसिक pulley mass system है, सो इसको हम लोग constraint relation वेरिएबल मान के भी निकाल सकते हैं या फिर इसको ऑब्जर्वेशन से भी निकाल सकते हैं। सो ऑब्जर्वेशन से देखेंगे बाद में, सबसे पहले इसको हम लोग वेरिएबल मान के निकालते हैं। सो मान देख लीजिए, इस pulley mass system को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। सो जो रेफरेंस आपको मानना है, सो देखिए फिक्स पुली है ना, सो इसको रेफरेंस मान लीजिए, इसको अगर रेफरेंस मानिएगा, सो इस पुली से इस पुली का डिस्टेंस आप मान लीजिए एक्स टू है, ठीक है, एक्स टू हमने मान लिया एक्स टू है, ठीक है। और इस पुली से इस मास का डिस्टेंस मान लीजिए एक्स वन है, ठीक है। अब ये जो मास आप देख रहे हैं एम टू, ये पुली पी टू से अटैच है ना, सो ये पुली पी टू जितना ऊपर जाएगा उतना ही ये मास डायरेक्टली ऊपर जाएगा, जितना ये नीचे आएगा उतना ही ये मास एम टू डायरेक्टली नीचे आएगा, क्योंकि ये सीधा इससे कनेक्टेड है, ठीक है ना। सो अब देखिए लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ये जो लेंथ है ये क्या होगा, ये तो हमेशा कांस्टेंट होगा, इस पुली का पोजीशन कहीं भी हो, यहाँ हो या नीचे हो, कहीं भी हो, लेकिन ये जो टोटल लेंथ होगा ये तो कांस्टेंट होगा, ठीक है। सो लेंथ इज कांस्टेंट, इसको याद रखना है, लेंथ जो है, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग ये कांस्टेंट होगा और यही इसका मेन फंडा है, ठीक है, दिस इज कांस्टेंट, हमेशा किसी भी टाइम पे कांस्टेंट होगा। सो अगर इसका लेंथ टोटल एल है सो ये हमेशा एल ही होगा, ठीक है। अच्छा, ये वाला डिस्टेंस देख रहे हैं ना, दिस डिस्टेंस इज मान लीजिए या तो बहुत स्मॉल है या इसको नेग्लिजिबल भी हम लोग मान सकते हैं, या फिर अगर नहीं नेग्लिजिबल मानना है तो इसको आप y मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसको y मान लीजिए। और इस पुली का पोजीशन कहीं भी हो, लेकिन ये y भी क्या होगा, ये हमेशा फिक्स होगा, फिक्स होगा, ये मीन्स ये भी कांस्टेंट होगा, ठीक है। सो अब देखिए टोटल लेंथ ऑफ स्ट्रिंग कैसे निकालिएगा, total length of string, string total length of length of string क्या हो जाएगा, दैट इज इक्वल टू ये वाला लेंथ जो आपने एक्स वन माना है प्लस ये एक्स टू है, सो ये वाला एक्स टू होगा और ये भी आपका क्या होगा, एक्स टू होगा, प्लस टू टाइम्स एक्स टू ये होगा। और इसको आपको वाई मानना है तो मान भी सकते हैं या नहीं भी मान सकते हैं, सिंपल इससे हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। और अगर मानना है तो आप इसको वाई लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। So x one plus two x two plus y is equal to क्या हो जाएगा, total length of string that is L, ठीक है। सो इसका मतलब क्या हो जाएगा, x one plus two x two that is equal to L minus Y. Y अगर नहीं मानते तो एल लिखते सिर्फ, एल माइनस वाई। अब ये एल माइनस वाई क्या होगा, ये भी कांस्टेंट होगा। क्यों कांस्टेंट होगा, क्यों कांस्टेंट होगा, क्योंकि एल भी कांस्टेंट है, वाई भी कांस्टेंट है। So at any time of motion difference जो एल माइनस वाई होगा ये भी हमेशा कांस्टेंट होगा, ठीक है। इसको आप याद रखिएगा। सो अब देखिए क्या करना है, इस डिस्प्लेसमेंट के रिलेशन को, ठीक है ना, आपको डिफ्रेंशिएट कर देना है दो बार। एक बार टाइम के रिस्पेक्ट में करना है, फर्स्ट टाइम वेलोसिटी आएगा, दूसरी बार करिएगा तो आपका acceleration आ जाएगा, ठीक है। सो देखिए अगर इसको आपने एक्स टू माना है, ठीक है, सो ये पुली का पोजीशन, पी टू का पोजीशन क्या होगा, एक्स टू होगा हमेशा, ठीक है। So means d x two by d t जो होगा, d x two by d t means x two का differentiation with respect to time, ये क्या हो जाएगा, velocity of pulley, pulley P two होगा, ठीक है। Similarly d x one by d t ये क्या हो जाएगा, वेलोसिटी ऑफ मास हो जाएगा, किस मास का, मास एम वन, ठीक है। अब वेलोसिटी ऑफ पुली जितना होगा, डायरेक्टली अटैच है इससे M two, velocity of pulley P two जो भी होगा वही आपका वेलोसिटी होगा मास एम टू का, क्योंकि ये डायरेक्टली अटैच है, ठीक है। So that is equal to velocity of, of mass M one, ठीक है। इसको डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन से निकाल सकते थे, नो इशू, बहुत सिंपल है, लेकिन इसको सीखना जरूरी है, ठीक है। So this is okay. So क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। सो देखिए d x one by d t plus two d x two by d t, ये क्या हो जाएगा, ये कांस्टेंट है, डिफ्रेंशिएट कीजिएगा जीरो आ जाएगा। सो इसका मतलब वी वन मान लेते हैं इसको, plus two V two equal to जीरो, ठीक है। सो इसका वेलोसिटी अगर मानते हैं ऊपर की तरफ we to है, सो इसका मान लीजिए नीचे की तरफ है वी वन, ठीक है। जो भी इसका होगा, ठीक है ना, वो इसका नीचे की तरफ होगा। बट इसमें एक ट्रिक है, अभी आप मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। सो देखिए ये हम लोग का constraint relation आ गया, पहला आ गया डिस्प्लेसमेंट का, दूसरा आ गया वेलोसिटी का। अब इसी को फिर से डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, सो क्या हो जाएगा, acceleration आ जाएगा, ठीक है। So A one plus two A two equal to zero. So ये देखिए acceleration आ गया, मीन्स ए वन का जो वैल्यू होगा, ठीक है, that is minus of two times A two. अब इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि ए वन ए टू दोनों का डायरेक्शन ऑफ मोशन एक दूसरे के अपोजिट है। सो अगर ये ऊपर जाएगा तो ये नीचे आएगा, है ना, और ये अगर ऊपर जाएगा तो ये नीचे आएगा, ठीक है। कैलकुलेशन करेंगे हम लोग इक्वेशन ऑफ मोशन डेवलप करके, और उसमें वैल्यू अगर जो हमने माना है वो पॉजिटिव आया, सो मीन्स जो डायरेक्शन है वही एक्चुअल डायरेक्शन होगा जो आपने मान के चला है। अगर कैलकुलेशन में वैल्यू निगेटिव आ गया तो इसका मतलब है जो भी डायरेक्शन आपने माना है उसके अपोजिट डायरेक्शन में मोशन होगा, ठीक है। सो देखिए अगर constraint relation इस तरह से आप मान के चल रहे हैं, इस तरह से डेवलप कर रहे हैं A one plus two A two equal to zero, so इसमें जब इक्वेशन ऑफ मोशन डेवलप कीजिएगा सो ध्यान दीजिएगा हमेशा नीचे वाले फोर्स को ऑलवेज ज़्यादा मानना है, नीचे वाले फोर्स को ऑलवेज ज़्यादा मानना है, ठीक है। सो देखिए इसमें नीचे की तरफ फोर्स कितना हो जाएगा, that is the weight of this mass M one, so that is twenty into G. So G का वैल्यू मान लीजिए G equal to ten metre per second square, ये हम लोग मान के चलते हैं फॉर इजीनेस ऑफ कैलकुलेशन, ठीक है। So this, uh, G equal to ten, okay. So नीचे की तरफ वेट हो जाएगा ना इसका, so that is two hundred newton, two twenty into G. Similarly इसका क्या हो जाएगा, thirty into G, so three hundred newton, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब टेंशन देख लीजिए, हम लोग इसमें मान लेते हैं कि जो इस मेन स्ट्रिंग है इसमें टेंशन टी वन है, सो इस पुली के लिए नीचे की तरफ टी वन हो जाएगा और इस मास के लिए ऊपर की तरफ टी वन हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी टी वन हो जाएगा, सेम स्ट्रिंग सेम टेंशन, याद रखिए same string same tension, so ये भी टी वन हो जाएगा। अब ये स्ट्रिंग डिफरेंट है, सो इसमें मान लीजिए टी टू है, ठीक है। सो देखिए अभी जब इक्वेशन ऑफ मोशन आप डेवलप कीजिएगा, ठीक है, अगर इस तरह से माने हैं equation of acceleration A one plus two A two equal to zero, means दोनों का सम है, ए नहीं लिखे हम लोग कि A one equal to two A two. अगर इस तरह से मान रहे हैं तो हमेशा नीचे वाले फोर्स को ज़्यादा मानिएगा, बार बार मैं कह रहा हूँ नीचे वाले फोर्स को ज़्यादा मानिएगा, और उसके बाद इस वैल्यू को पुट कीजिएगा, सो अपने आप आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा। देख लीजिए two hundred, two hundred newton minus T one, okay, equal to क्या हो जाएगा M one, okay, then A one, ठीक है। इसको इक्वेशन वन मान लीजिए, ठीक है। सिमिलरली मास M two के लिए अगेन नीचे वाला ज़्यादा मानना है, 300 minus T two equal to M two into A two second, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आप वैल्यू को पुट कीजिए। सो अगर इसको आप ए मानिएगा, so A two equal to A, so A one का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस टू ए, ठीक है ना। अब इसको आप पुट कीजिए, कोई इशू नहीं है, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इसमें पुट कीजिए, so 200 minus T one, okay, equal to M one, so M one का वैल्यू 20 है और ए वन क्या हो जाएगा, माइनस टू ए, ठीक है। सो इसका मतलब ये हो जाएगा 200 minus T one equal to minus forty A, ठीक है। सो देखिए इस माइनस साइन के कारण दोनों साइड अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो डायरेक्शन क्या हो जाएगा इसका, रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। So that means T one minus two hundred हो गया ये, that is equal to forty A, है ना। सो इक्वेशन 1 ये वाला हो गया और इसमें पुट कीजिए, सो क्या हो जाएगा 300 माइनस, अब टी टू, टी टू का वैल्यू क्या होगा, सो पुली पी टू के लिए फोर्सेस का बैलेंस, फोर्सेस को बैलेंस कीजिए, फ्री बॉडी डायग्राम इसका ड्रॉ करना है। सो टी वन ऊपर की तरफ है, टी वन नीचे की तरफ है, this is T two. So इसके लिए क्या हो जाएगा, summation of force equal to mass into acceleration. So अगर मासलेस पुली है, massless pulley means massless pulley कहाँ लिख दे मैं, मैं इसको लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। Massless pulley, massless pulley, so pulley अगर मासलेस होगा सो इसका मास क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सो इसका मतलब पुली के लिए अगर आप समेशन ऑफ फोर्स निकालिएगा, summation of force for the pulley, ठीक है, सो क्या हो जाएगा, summation of force equal to mass into acceleration. So summation of force कितना हो जाएगा, मास का वैल्यू जीरो हो गया चूंकि मासलेस है, सो ये वैल्यू जीरो हो गया, ठीक है ना। So summation of force pulley P two के लिए क्या हो जाएगा, टू टी वन, अगर ऊपर की तरफ जा रहा है two T one minus T two, या नीचे की तरफ जा रहा है T two minus two T one, that is equal to zero, ठीक है। सो दोनों ही केस में क्या हो जाएगा, टू टी वन का वैल्यू टी टू के बराबर हो जाएगा, ठीक है। किसके लिए, किसके लिए, पुली पी टू के लिए जो मूवेबल है, ठीक है। सो इसका मतलब अगर यहाँ पर फिर से इसको हम लोग लिखें, so 300 minus T two, T two का वैल्यू क्या हो जाएगा, two times T one is equal to M two, so M two is thirty, ठीक है। देन ए टू का वैल्यू हमने ए माना है, ठीक है। देखिए अब आ गया ये, ठीक है। सो इसको सॉल्व कर देना है, सॉल्व करके हम लोग को टेंशन और एक्सेलरेशन निकाल लेना है, ये हम लोग बाद में निकालेंगे, ठीक है। अब देखिए ऑब्जर्वेशन से अगर निकालना है, इसी क्वेश्चन को ऑब्जर्वेशन से सॉल्व करना है, सो देखिए अगर मान लेते हैं pulley P two, pulley P two, ठीक है, ये P2 है, है ना। ये अगर अपने ओरिजिनल पोजीशन से मान लीजिए ये डिस्प्लेस होता है ऊपर की तरफ x, ठीक है, सो x जब ऊपर की तरफ जाएगा सो इसके लेफ्ट साइड से string x, length of string x और राइट साइड से x, ये 2x लेंथ जो है ये सप्लाई किसको हो जाएगा, स्ट्रिंग लूज होगा 2x, ठीक है, और जो भी स्ट्रिंग यहाँ पर अवेलेबल होगा ये टोटल सप्लाई हो जाएगा आपको किसको, मास m1 को, इस वाले मास को, इस वाले मास को, ठीक है ना। ये स्ट्रिंग जो भी होगा x और x, 2x, ये टोटल इसको सप्लाई हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर ये ऊपर जाएगा x तो ये क्या होगा, नीचे आएगा 2x, ठीक है। सो इसको ध्यान में रखते हुए अगर ये ऊपर x जा रहा है सो मास m1 क्या होगा, ये नीचे आ जाएगा 2x, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सो इस पुली P2 से अटैच है मास m2 इस तरह से, ठीक है। सो इसका मतलब ये अगर ऊपर x जाएगा सो मास m1 क्या होगा, नीचे आएगा 2x। सो इसका मतलब है इसका ऊपर acceleration अगर a होगा सो m1 का acceleration क्या होगा, नीचे की तरफ 2x होगा। ये ऑब्जर्वेशन से हम लोग निकाल सकते हैं, सॉरी 2a होगा, ठीक है। इसका a अगर ऊपर की तरफ होगा सो ये 2a नीचे की तरफ होगा, ठीक है। सो इस केस में अगर, अगर इक्वेशन हम लोग डेवलप करते हैं सो ये वाला m1 अगर माने हैं सो m1 में 200 न्यूटन नीचे की तरफ है, सो टेंशन ऊपर की तरफ T1 है। सो इस केस में कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग मान के चल रहे हैं कि ये ऊपर गया ये नीचे आया, ठीक है। सो इसका acceleration 2 है। सो इसमें अगर निकालेंगे सो नीचे की तरफ जा रहा है, सो इसका मतलब, अ, नीचे का वेट ज़्यादा होगा, सो 200 minus T one equal to twenty into two A, so that means 200 minus T one equal to forty A, ये इक्वेशन 1 हो गया। सिमिलरली एम टू के लिए अगर ड्रॉ करना है सो एम टू के लिए देखिए एम टू है, ठीक है, सो ऊपर की तरफ टी टू हो जाएगा जिसका वैल्यू टू टी वन होगा, ठीक है, जब पुली पी टू का फोर्स को हम लोग बैलेंस करेंगे, ठीक है। और नीचे की तरफ इसमें क्या हो जाएगा, थर्टी सॉरी थ्री हंड्रेड न्यूटन, ठीक है। सो इसको हम लोगों ने माना है पुली ऊपर की तरफ जा रहा है पी टू, सो ये एम टू भी ऊपर की तरफ जाएगा, इसका मतलब जो टू टी वन है इसका वैल्यू ज़्यादा होगा। So two T one minus three hundred is equal to thirty, okay A, ठीक है, क्लियर है। सो देखिए ये हमारे पास इक्वेशन आ गया, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए ये दोनों इक्वेशन सेम है। कैसे सेम है, यहां पर अगर देखेंगे तो T one minus two hundred equal to forty A है, ठीक है, यहाँ पर two hundred minus T one equal to forty A है, यहाँ पर two T one minus three hundred equal thirty A है, यहाँ पर three hundred minus two T one equal to thirty A है, ठीक है।
ठीक है ना। सो दोनों सेम है। हाँ, इसको सॉल्व कीजिएगा, सो जो acceleration का वैल्यू आएगा और इसको सॉल्व कीजिएगा जो acceleration का वैल्यू आएगा, दोनों में सिर्फ साइन का डिफरेंस होगा। सो साइन का डिफरेंस है मतलब कि हम लोग का जो डायरेक्शन है वो हम लोग, आ, जो माने हैं उसका अपोजिट मोशन है, ठीक है। ये वाला आपको एग्जैक्ट डायरेक्शन देगा, इसमें ए का वैल्यू सॉल्व कीजिएगा, ए का वैल्यू इसमें आ जाएगा आपके पास, आ, point nine zero nine metre per second square, ठीक है, ए का वैल्यू। सो ए किसको माने हैं हम लोग, ए माने हैं हम लोग जो मास एम टू है इसका acceleration, ठीक है। सो acceleration ऑफ एम टू जो है आपका इस तरह का आ जाएगा, ठीक है। सो acceleration ऑफ एम वन हमारे पास जो आएगा that is equal to two times A, ठीक है। सो टू टाइम्स ए का मतलब ये one point eight one eight metre per second square आ जाएगा, ठीक है। सो ये डिफरेंस है। जब इस तरह का प्रॉब्लम को आप सॉल्व कीजिएगा तो ध्यान दीजिएगा, अगर ऑब्जर्वेशन से बनाइएगा तो इस तरह से सॉल्व होगा, और अगर constraint relation डेवलप कीजिएगा तो याद रखिएगा जो भी constraint relation आया, ठीक है, उसमें साइन को चेंज नहीं करना है, वहीं से आपको ए वन ए टू निकालना है। और जब फोर्स का रिलेशन आप निकालिएगा, summation of force equal to mass into acceleration, तो नीचे वाले फोर्स को हमेशा ज़्यादा मानिएगा, इसको हमेशा एकदम याद रखिए, ठीक है। नीचे वाले फोर्स को ज़्यादा मानना है, 200 को भी और इसको भी। सो 200 माइनस टी वन और 300 minus T two equal to mass into acceleration कर देना है आपको, ठीक है। अब ठीक है ना, सो अब फोर्सेज ऑन द पुली अगर निकालना है तो उसके लिए टेंशन चाहिए, सो टेंशन को सॉल्व कर दीजिए, ठीक है। सो टी वन का वैल्यू जब इसको सॉल्व करके निकालिएगा, टी वन का वैल्यू आ जाएगा that is equal to one sixty three point six four newton, ठीक है। सो टी टू का वैल्यू निकालिएगा, सो टू टाइम्स टी वन आ जाएगा, सो टू इंटू one sixty three point six four newton, ये आपको कैलकुलेट कर देना है। So tension in the string आ गया, ठीक है। टी टू का वैल्यू क्या होगा, टी वन का वैल्यू क्या होगा, ये आपने निकाल लिया। सो अब नेक्स्ट पार्ट है कि अगर फोर्स ऑन द पुली निकालना है, so force on the pulley अगर आपको निकालना है, सो मान लीजिए आपको पुली पी वन पे फोर्स निकालना है, पी वन पर, ठीक है, ये वाला पुली पी वन पे। सो ये तो देखिए फिक्स है, सो इसमें नेट फोर्स क्या होगा पुली पी वन पे, T one plus T one two T one, ठीक है। So net force on pulley P one two T one हो जाएगा, है ना। Net force on, force on pulley P one equal to two T one, ठीक है। सिमिलरली नेट फोर्स अगर आपको पी टू पे निकालना है, सो ये क्या हो जाएगा, two T one minus T two, ठीक है। नेट फोर्स इस पे क्या होगा, two T one minus T two. देखिए T one plus T one यही पी टू है ना, T one plus T one ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ टी टू। सो ये मासलेस था, इसका मास हम लोगों ने जीरो माना था, ठीक है। सो अभी आपको हम बता चुके हैं कि summation of force equal to mass into acceleration. So इसमें ये अगर ऊपर की तरफ जा रहा था तो two T one minus T two equal to mass zero into A, सो इसका मतलब two T one minus T two equal to zero, so two T one equal to T two, ये बैलेंस है, इसलिए टू टी वन का वैल्यू टी टू आ रहा है क्योंकि ये मासलेस पुली है, ठीक है। सो इस पर अगर फोर्स आपको बहुत पूछा जाएगा तो क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि ये बैलेंस है, T one plus T one equal to T two, so two T one minus T two zero आया, ठीक है। सो इस पर फोर्स क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। So net force, force on pulley P two equal to zero. क्यों जीरो हुआ समझ में आया, ठीक है। अब देखिए अगर मान लीजिए यही पुली मासलेस नहीं होता, ठीक है, मासलेस नहीं होता, तो उस केस में फिर हम लोग को सॉल्व करना पड़ता है, इसका भी इक्वेशन लिखना पड़ता है, ठीक है। जैसे बच्चे पूछते हैं कि मासलेस पुली अगर नहीं है, है ना, मीन्स पुली का मास अगर गिवन है, पुली का मास अगर गिवन है तब किस तरह से निकालेंगे। तो पुली का अगर मास गिवन है, देखिए सिंपल कर देना है, मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देख लीजिए पी टू के लिए, है ना। सो पी टू के लिए ऊपर माने थे मोशन, सो उसमें हो जाता है two T one minus T two equal to mass of pulley. देखिए एम पी हम लिख देते हैं यहाँ पर, मास ऑफ पुली इंटू इसका acceleration हो जाता है, दैट इज ऊपर की तरफ हम लोगों ने माना था इसका acceleration ए टू, ठीक है। सो दैट इज ए, बस ये आपका इक्वेशन, एक थर्ड इक्वेशन डेवलप होता है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग निकालते एम टू का इक्वेशन। सो एम टू का इक्वेशन जब निकालते तो हम लोगों ने माना था ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, ठीक है, ये ऊपर की तरफ जाता हुआ हम लोगों ने माना था, तो ऊपर की तरफ जाता हुआ माना था हमने T two minus three hundred equal to thirty A, ये हो जाता है, ठीक है। बट पी टू और एम टू दोनों का acceleration सेम होता है, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। डायरेक्टली हम लोग नहीं लिखते two T one equal to T two P two के लिए, ठीक, सम-, समझ रहे हैं, ओके। सो फिर हम लोग इसको सॉल्व करके टी टू निकालते हैं, देन इसमें पुट करते हैं, ठीक है। डायरेक्टली हम लोग two T one equal to T two इसलिए नहीं लिखते क्योंकि यहाँ पर मासलेस पुली नहीं है, है ना, पुली का मास गिवन है, सो इसलिए जो summation of force on the pulley होगा that is mass of pulley into acceleration, ठीक है। सो इस केस में हम यहाँ पर जो टी टू का वैल्यू है, जो मास के लिए एम टू मास के लिए हम लोग लिख रहे हैं टी टू, इसको टी वन नहीं करते, बस यही डिफरेंस होता है, ठीक है। सो इस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगर मान लीजिए आपको फोर्स ऑन द सेलिंग बोलता है, फोर्स ऑन द रूफ, कि रूफ के ऊपर कितना फोर्स लग रहा है, ठीक है। सो रूफ के ऊपर देख लीजिए, ये टेंशन टी वन है, सो इसका मतलब यहाँ पर भी टी वन है, है ना, इस तरह का रूफ है ना, देख लीजिए। सो ये टेंशन क्या होगा इस स्ट्रिंग में, ये स्ट्रिंग कनेक्टेड है रूफ से, सो यहाँ पर टी वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस पुली के लिए देख लीजिए T one plus T one two T one, so इसका मतलब इस पॉइंट पे जो है अगेन टू टी वन हो जाएगा, सो यहाँ पर टू टी वन, ठीक है। So force on the floor या sorry roof on ceiling, roof और सेलिंग पूछेगा कि छत पर या फिर सेलिंग पर जो है कितना हम लोगों का फोर्स लग रहा है, सो ये हो जाता है थ्री टाइम्स टी वन, ठीक है। सो फोर्स ऑन सेलिंग अगर पूछेगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, force on on ceiling, so that is three T one, या force on roof, so three T one, ठीक है। सो इस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं। इसको भी सॉल्व करके देख सकते हैं, जो हम लोगों ने कंस्टेंट से निकाला था ये सेम देगा, बट आई होप कि इसमें acceleration का वैल्यू निगेटिव आएगा। सो वीडियो को पॉज करते हैं, इसको कैलकुलेट करके मैं निकाल देता हूँ। सो जब इसको सॉल्व कीजिएगा, सो इसमें भी जो acceleration का वैल्यू है, ए का वैल्यू देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ, acceleration का जो वैल्यू है ये आपका आ जाएगा negative point nine zero nine metre per second square, ठीक है। सो अब क्या करना है, यहाँ पर देखिए हम लोग मान के चल रहे हैं ए टू का वैल्यू ए है, मीन्स पुली पी टू के लिए हम लोग ऊपर ए मान रहे हैं। सो ए टू क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए टू हो जाएगा दैट इज ए, ठीक है, means minus point nine zero nine metre per second square, ठीक है। और ए वन क्या हो जाएगा, that is negative minus of two A, so minus है, सो मल्टीप्लाई कीजिएगा, so it is one point eight one eight metre per second. देखिए ये अपने आप आ जाएगा, ठीक है, प्लस माइनस अपने आप आ गया, ठीक है। सो ए वन क्या होगा, ये आपका नीचे की तरफ होगा, और ए टू क्या होगा, ऊपर की तरफ होगा। क्यों? क्योंकि ए टू का वैल्यू निगेटिव है। सो निगेटिव का मतलब ये हो गया कि देखिए नीचे का फोर्स constraint relation डेवलप किए थे, सो नीचे का फोर्स को हम लोग ज़्यादा मान के चल रहे थे, इसलिए हम लोग जो इक्वेशन डेवलप किए थे that is three hundred minus tension then two hundred minus tension, ठीक है। सो इसका मतलब नीचे की तरफ मोशन नहीं होके पी टू पुली का ये ऊपर की तरफ होगा, ठीक है, और ए वन का क्या होगा, ये नीचे की तरफ होगा, ठीक है। सो यहीं से आपका देखिए इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है ना। सो constraint relation को जो डेवलप करते हैं इसी तरह से हम लोग करते हैं और इसी तरह से हम लोग इक्वेशन सॉल्व करते हैं। सो इसका अगला जो वीडियो है इसको देखिएगा आप लोग, इसमें जो है कॉम्प्लेक्स pulley system हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, उसमें ज़्यादा क्लियर होगा।